नमस्कार साथियों, NewsClick के Daily राउंड-अप में हम आपका स्वागत करते हैं। तो सबसे पहले आज की मुख्य खबरें। बीते 24 घंटे में कोरोना के 9,985 नए मामले और दो सौ उनासी मरीजों की मौत। भाजपा ने लोकतंत्र को क्वारंटीन किया, ममता ने उसे आईसीयू में भेजा। मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी। कोरोना से लोग मर रहे हैं, लेकिन सरकारें इस पर ध्यान नहीं दे रही। तो सबसे पहले कोरोना की अपडेट। स्वास्थ्य मंत्रालय के आंकड़ों के मुताबिक बीते 24 घंटे में यानी 9 जून सुबह 8 बजे से लेकर 10 जून सुबह 8 बजे तक कोरोना के 9,985 नए मामले सामने आए हैं। बीते 24 घंटों में कोरोना के संक्रमित दो सौ उन्नासी मरीजों की मौत हो चुकी है। इसी बीच कोरोना से संक्रमित 5,991 मरीजों को ठीक किया जा चुका है। देश भर में अब Coronavirus से संक्रमित मरीजों की संख्या दो लाख छिहत्तर हजार पाँच सौ तिरासी हो गई है, जिसमें से एक लाख पैंतीस हजार दो सौ छह मरीजों को ठीक किया जा चुका है और कोरोना संक्रमण के कारण अब तक 7,745 मरीजों की मौत हो चुकी है। देश में कुल सक्रिय मामलों की संख्या यानी एक्टिव केसेस की संख्या बढ़कर एक लाख तैंतीस हजार छह सौ बत्तीस हो गई है। भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद यानी कि Indian Council of Medical Research द्वारा आज सुबह 9 बजे जारी आंकड़ों के मुताबिक अब तक कुल पचास लाख इकसठ हजार तीन सौ बत्तीस सैंपल की जांच की गई है, जिनमें से एक लाख पैंतालीस हजार दो सौ सोलह सैंपल की जांच बीते 24 घंटों में हुई है। अब चलते हैं बंगाल की तरफ। कोरोना के दौरान वर्चुअल रैली का चलन निकल पड़ा है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने दिल्ली से पश्चिम बंगाल के लोगों को वर्चुअल माध्यम के जरिए संबोधित किया। इसके खिलाफ माकपा ने मंगलवार को राज्य के अलग-अलग जगहों पर विरोध प्रदर्शन किया। इस पर माकपा पोलित ब्यूरो के सदस्य मोहम्मद सलीम ने भाजपा और Trinamool Congress के खिलाफ आरोपों की झड़ी लगा दी। मोहम्मद सलीम ने कहा कि जब राज्य के लोग Coronavirus की महामारी, आर्थिक संकट और अम्फान तूफान से हुई तबाही से परेशान हैं, तब शाह और उनसे वोट मांग रहे हैं। अमित शाह सोनार बांग्ला बनाने का वादा कर रहे हैं, लेकिन असलियत बिल्कुल अलट उलट है। मोहम्मद सलीम कहते हैं कि असलियत यह है कि वह बांग्ला भाषी लोगों को संशोधित नागरिकता कानून और राष्ट्रीय नागरिक पंजी यानी कि नेशनल रजिस्ट्रार के नाम पर तीसरे दर्जे का नागरिक बनाने की कोशिश में लगे हुए हैं। भाजपा के साथ Mamta Banerjee की सरकार पर भी मोहम्मद सलीम ने निशाना साधा। भाजपा प्रशासित केंद्र सरकार ने प्रधानमंत्री आवास योजना और सड़क योजना समेत राज्य में केंद्र की विभिन्न योजनाओं को लागू करने में Mamta Banerjee सरकार की अनियमितताओं के खिलाफ कोई कार्यवाही नहीं की।
सलीम ने दावा किया कि भारतीय जनता पार्टी की अगुवाई में चल रहे राज्यों में Trinamool Congress सरकार के खिलाफ शोर मचा रही है, लेकिन विभिन्न मुद्दों पर केंद्र उसको उसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं कर रही है। यह भाजपा और तृणमूल नेताओं के बीच आपसी साठगांठ को दिखाता है। सलीम ने आरोप लगाया कि भाजपा ने लोकतंत्र को क्वारंटीन कर दिया है, जबकि Mamta Banerjee ने उसे आईसीयू में भेज दिया है। Coronavirus की महामारी के चलते मनरेगा के तहत 100 दिन की रोजगार गारंटी को बढ़ाकर 200 दिन करने की तुरंत जरूरत है, लेकिन ग्रामीण और शहरी गरीबों के फायदे के लिए इस पर कुछ भी नहीं किया गया। प्रवासी श्रमिकों को पीड़ा पर ध्यान देने के बजाय नरेंद्र मोदी सरकार की अधिक रुचि उद्यमियों के हितों की रक्षा करने में है। देश में कोविड 19 संक्रमितों का पता लगाने के लिए पर्याप्त संख्या में जांच नहीं हो रही है। केंद्र सरकार ने ढाई महीने की लॉकडाउन समय में स्वास्थ्य सेवाओं की आधारभूत संरचना को बढ़ाने के लिए कुछ भी नहीं किया। केंद्र में भाजपा की सरकार और राज्य में Trinamool Congress की सरकार कोविड 19 महामारी का मुकाबला करने में बिल्कुल नाकामयाब हुई है। अब चलते हैं ती, तीसरी खबर की तरफ। देश कोरोना की वजह से डरावनी हालत से गुजर रहा है। केंद्र और राज्य सरकारों ने लोगों को कोरोना से मरने के लिए पूरी तरह बेसहारा छोड़ दिया है। न अस्पतालों में दाखिला मिल रहा है और न ही मरने के बाद लाशों को ठिकाना मिल रहा है। दिल्ली से लेकर अहमदाबाद, सूरत, मुंबई, उत्तर प्रदेश, हर जगह इलाज की कमी की वजह से लोग मारे जा रहे हैं। इस मुद्दे पर अपनी राय रख रही हैं वरिष्ठ पत्रकार Bhasha Singh. देखिए उनके प्रोग्राम Khoj Khabar का यह हिस्सा।
इस समय देश के हालात बहुत ही भयावह, बहुत ही डरावने हैं। हर तरफ एक ही ढंग की स्टोरीज हैं, एक ही तरह की खबरें आ रही हैं और वे सारी खबरें इंसानियत को तार तार करने वाली हैं, पूरे सिस्टम पर सवाल उठाने वाली हैं। इसी के मद्देनज़र हम पूछ रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से सवाल। उन्होंने महज चार घंटे में पूरे देश को लॉकडाउन में डाला था। उस समय 500 के करीब मामले थे और आज जिस समय देश पूरी तरह से खुल गया है, लॉकडाउन जैसी कोई चीज़ नहीं है, उस समय हमारे सामने दो लाख छियासठ हजार केसेस हैं। मौतों का आंकड़ा भी लगातार बढ़ रहा है। जब देश लॉकडाउन में गया उस समय 9 से 10 मौतें हुई थी और आज अगर हम अपने अगल-बगल में देखें, आप अपने अगल-बगल में देखें तो हर जगह एक ही तरह की कहानी, एक ही तरह की मौतों का ब्यौरा, एक ही तरह से अस्पतालों का इनकार करना, सब कुछ हमारे सामने आ रहा है। ऐसे अनगिनत वीडियोस हमारे पास पहुंचे हैं, कुछ हम आपको दिखा रहे हैं। इसमें से सबसे पहले देखिए सूरत से एक व्यक्ति ने भेजा है जो एक्टिविस्ट हैं, आरटीआई एक्टिविस्ट जागृत पटेल। अभी भी जागृत क्वारंटाइन पीरियड में हैं, लेकिन उन्होंने सबको बताने के लिए वीडियोस बनाए जब उन्हें कोरोना हुआ, जब उन्हें भेजा गया, और ये वीडियोस के ज़रिए उन्होंने समझाने की कोशिश की कि जो पूरा का पूरा हेल्थ स्ट्रक्चर है वह कितना जर्जर है और वहाँ से जो लोग बच के आ रहे हैं उनकी इम्यूनिटी कितनी तगड़ी होगी, तभी वे बच के आ पा रहे हैं।
हमें जहाँ रखा गया था, जिस बेड पे हम सो रहे थे, उनके ऊपर जो फैन थे वो भी जमे हुए कचरे और मलबे से ढके हुए थे। जैसे ही हम सोते और फैन को चालू करते तो ऊपर से वही मलबा और जमा हुआ कचरा हम पे गिरता। पीने का जो पानी दे रहे थे वो भी पर्याप्त मात्रा में नहीं दे रहे थे। एक दिन पूरे दिन के लिए सिर्फ एक लीटर की दो ही बोतल हमें दी जा रही थी। अगर टॉयलेट सेक्शन की बात करूँ तो हम 25 मरीज एक ही साथ एक ही वार्ड में थे, तो दो टॉयलेट होने के बावजूद एक टॉयलेट बंद था। इसलिए आप समझ सकते हो कि 25 मरीजों के बीच सिर्फ एक ही टॉयलेट था और वही 25 मरीजों के बीच सिर्फ एक ही सैनिटाइजर की बोतल रखी गई थी। मैं इसी दौरान इसी असुविधाओं के साथ सोच रहा था कि ये हमारे इलाज के लिए अस्पताल है या अभियुक्तों अभियुक्तों को दंडित करने के लिए काल कोठरी।
इसी तरह का एक वाकया दिल्ली में जो वरिष्ठ पत्रकार हैं, जिनको इस समय आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर, उन्होंने भी बताया कि किस तरह से जब उनकी खुद के रिश्तेदार कोरोना से ग्रसित हुई, उनको बचाने के लिए वे अस्पताल तक के दरवाजे नहीं खुलवा पाए, बहुत देर हो गई और उन्हें अपनी रिश्तेदार से हाथ धोना पड़ गया। यहाँ पे बात सिर्फ जिंदा लोगों की ही नहीं, यहाँ बात, यहाँ जो ट्रेजेडी है वो उससे बाहर भी है, उसके आगे भी है। यह ट्रेजेडी हमारे अपने परिजनों की लाशों के साथ भी हो रही है। लाशों के अंबार लगे हुए हैं, अस्पतालों की मॉर्चुरीज भरी हुई हैं, एम्बुलेंसेज में जहां एक डेड बॉडी को जाना चाहिए था वहां पर 20-20 जा रही हैं। दिल्ली में दो लोग जिनका नाम एक है, मोइनुद्दीन, उनकी मौत कोरोना से होती है, अस्पताल में मौत होती है और उनके परिजन पहुंचते हैं लाश के पास ताकि उसका अंतिम संस्कार किया जा सके। एक व्यक्ति को उसके पिता की ला, लाश के नाम पर दो बार लाश दे दी जाती है। पहली बार लाश मिलती है, वे उसे दफना देते हैं। फिर अस्पताल से फोन आता है और बताया जाता है कि वो लाश आपके पिता की नहीं थी, यह दूसरी लाश आपके पिता की है। और वहीं उसी समय उस व्यक्ति का इंतज़ार, उस व्यक्ति की लाश का इंतज़ार उसके घर वाले कर रहे थे और घर में एक और ट्रेजेडी तब तक हो चुकी थी। उनकी पत्नी को जैसे ही पता चला कि उनके शौहर का निधन कोरोना से हो गया है, उन्होंने वहीं दम तोड़ दिया। उन्हें हार्ट अटैक आया और उनका निधन हो गया। लेकिन इस परिवार की किस्मत में अस्पताल की वो बेरुखी लिखी थी कि वहाँ पर लाश नहीं पहुँच पाई। लगातार चार पाँच दिन तक वो परिवार वाले कोशिश करते रहे कि भाई, बड़े भाई की लाश मिल जाए, लेकिन लाश नहीं मिली और बाद में पता चला कि किसी और व्यक्ति ने उसे अपना पिता समझ के दफना दिया है। परिवार वाले तब तक थक चुके थे और उन्होंने सोचा कि जहां वे दफनाए गए हैं उन्हें वहीं छोड़ दिया जाए। यह मामला सिर्फ दिल्ली का नहीं है, ऐसे तमाम वाक़े अहमदाबाद से हमारे सामने आए हैं, ऐसे तमाम वाक़े मुंबई से हमारे सामने आ रहे हैं, देश के कोने-कोने से हमारे सामने आ रहे हैं। उससे जो सबसे बड़ी चीज़ सामने आ रही है कि जो पूरा सिस्टम है वह कोलैप्स कर रहा है। इसकी तैयारी कहीं से भी इस कोरोना महामारी से निपटने के लिए नहीं की गई थी। मोदी जी, आप कोरोना वॉरियर्स के लिए ताली बजवा रहे थे, थाली बजवा रहे थे। इस समय कम से कम देश की राजधानी आपके घर से बहुत पास एम्स में नर्सें जो कोरोना वॉरियर्स हैं वो आंदोलन कर रही हैं, वे मांग उठा रही हैं, वे चाहती हैं कि आपकी सरकार तवज्जो दे। वे कह रही हैं कि जिस तरह का पीपीई उन्हें दिया गया है वह उनके लिए बहुत ही ज़्यादा टॉर्चर का कारण बन रहा है, उससे उन्हें संक्रमण हो रहा है। उससे वे बता रही हैं कि किस तरह से फफोले पड़ रहे हैं उनके शरीर पर। और जो महिलाओं को सबसे बड़ी दिक्कत उसमें हो रही है वो यह है कि वे सैनिटरी पैड नहीं बदल सकती हैं, वे बार-बार टॉयलेट नहीं जा सकती हैं। ये सारी दिक्कतें देश की नर्सें आपसे कहना चाह रही हैं, लेकिन आप सुनने को तैयार नहीं हैं।
आप हमारी खबरों को न्यूज़ क्लिक की वेबसाइट, न्यूज़ क्लिक के फेसबुक पेज, न्यूज़ क्लिक के ट्विटर और न्यूज़ क्लिक के यूट्यूब चैनल पर फॉलो कर सकते हैं। देखते रहिए न्यूज़ क्लिक। शुक्रिया।